नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूँ Astrologer और Vastu Consultant Ridhi Bahl. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ सितंबर के महीने में होने वाले कुछ इंपॉर्टेंट प्लैनेटरी चेंजेस के बारे में डिस्कस करूंगी। 18 सितंबर से 16 अक्टूबर तक अधिक मास है। क्या होता है अधिक मास, कैसे calculate किया जाता है? देखिए, जो हिंदू पंचांग है उसमें जो हम हिंदी जो कैलेंडर है उसमें जो हम महीनों का कैलकुलेशन करते हैं वो हम मून के, चंद्रमा के मूवमेंट के हिसाब से करते हैं। तो जो हिंदी महीना है वो 27 दिन का होता है, 27.3 डेज़ का होता है। और जो सोलर मंथ होता है, जो कैलेंडर में जो इंग्लिश में जो हम जो सोलर मंथ calculate करते हैं वो जो है 30 दिन या 31 दिन का होता है। अब क्या होता है कि 27 दिन का और 30 दिन, हर साल क्या होता है at the end of every year 11 दिन का डिफरेंस आ जाता है। तो हर 32 महीनों के बाद एक एक्स्ट्रा महीना, एक महीना जो है वो ऐड कर दिया जाता है, जिसको कि अधिक मास कहा जाता है। इसलिए किया जाता है जिससे कि जो सोलर मंथ है और जो लूनर मंथ है वो बराबर से हो जाए, इक्वल हो जाए। जो ये अधिक मास है इसको Purushottam maas और मल मास भी कहा जाता है। ये जो महीना होता है वो स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ करने के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। सो इस महीने में अगर आप तीर्थ यात्रा करना चाहते हैं, इस महीने में भजन कीर्तन करना चाहें, या आपकी कुंडली में कोई दोष है उसके निवारण के लिए आप जो है कोई हवन या यज्ञ करना चाहें तो इस महीने में ज़रूर करें। उसके अलावा दान का काम अगर आप करना चाहें, किसी तरह का दान करना चाहें, किसी तरह की सेवा करना चाहें, तो उसके लिए भी जो है ये महीना बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो बल्कि मैं ये कहूँगी आप लोगों से कि इस महीने में जो है ऐसी कोई ना कोई एक्टिविटी ज़रूर करें। क्या चीज़ें हैं जो इस महीने में नहीं करनी चाहिए? इस महीने में शादी या शादी से रिलेटेड, जैसे कोई सगाई हुई या रोका सेरेमनी हुई, ऐसी चीज़ें जो है वो अवॉइड करें। इसके अलावा जैसे मुंडन हुआ या गृह प्रवेश हुआ या अन्नप्राशन हुआ या गोद भराई की रस्म हुई, तो ऐसी जो रस्में होती हैं उनको जो है इस महीने में अवॉइड करने को कहा जाता है। पर भगवान से जुड़ने के लिए, भक्ति के लिए ये महीना जो है बहुत ही शुभ महीना है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा analysis for the month of September. I will be really looking forward for your feedback. Thank you very much and take care of yourselves.